अमस्कार, रामा अवतार द्वारा आपका स्वागत, लेखा सास्तर कक्सावारा, अध्याय तीन, साजेदार का अवकास गराण, वे मर्तिव पर लेखे, अध्याय चार, फर्म का समापन, परशन एक से गुंड चास तक, परशन एक, जब कोई साजेदार स्वेच्छा से, वृ से क्या कहते हैं, उत्तर, साजेदार का अवकास गराण करना, परशन दो, अवकास गराण करने वाले साजेदार को क्या कहते हैं, उत्तर, भार जाने वाला साजेदार, परशन तीन, साजेदार किन दसाओं में अवकास गराण कर सकता है, उत्तर, ए, समस्त साजेदारों की सह मती से बै साजेदारों के मद्दे हुए इस्पेस्ट सेराव की अनुसार और से साजेदारी एच्छिक है तो से सभी साजेदारों को अपने अवकास गिरण की सूचना दे कर प्रश्न चार साजेदार के अवकास गिरण पर आनने वाली लेंखांगन समझ चाएं कौन-कौन सी ह उत्तर के नया लाब आनी अनुपात तदा फायदे का अनुपात ग्याद करना खे खेती का समायोजन करना गे संपतियों में दाईत्मों का पुनर मुल्यांकन करना गे संचित लाबों तदा हानियों का विभाजन डे स्विंक्त जीवें विमेंट पालिक्षी का समायोजन च अवकास गरण करने वाले साजेदार को देरासी का निर्धारन, छे, अवकास गरण करने वाले साजेदार के उत्रादिकारी को देरासी का भुगतान, और जे, पुंजी का समायोजन, प्रेशन पांच, साजेदार के अवकास गरण करने पर सेज साजेदारों के लाव्याजन अ पर क्या परवाव पड़ता है उत्तर लाव व्याजन अनुपात परिवर्तित हो जाता है अते नए लाव व्याजन अनुपात की गढ़ना आवश्यक होती है परसन छे से साजेदार भविश्य में होने वाले लाव का व्याजन किस अनुपात में करेंगे उत्तर नए लाव व् अनुपात जोड फायदे का अनुपात प्रशन आठ सेज साजेदार अवकास गरन करने वाले या मर्द साजेदार के भाग को जिस अनुपात में प्राप्त करते हैं उसे क्या कहते हैं उत्तर फायदे का अनुपात पर्शन नो फायदे का अनुपात ग्याद करने का सुत्र क्य उत्तर फाइदे का अनुपात बराबर नया लाव्याजन अनुपात गठा पुराना लाव्याजन अनुपात परसंदस सेज साज़ेदारों का नया लाव्याजन अनुपात नहीं दिया गया है तो लाव्याजन किस अनुपात में होगा उत्तर पुराने लाव्याजन अनुपा उत्तर फाइदे के अनुपात में पर्शन बारा पूराने साजेदारों के लाब के हिस्से में कमी का परतीक क्या है उत्तर त्याग अनुपात पर्शन तेरा सेज साजेदारों के लाब के हिस्से में वृद्धी का परतीक क्या है उत्तर फाइदे का अनुपात पर्शन चोदा कौन सी ख्याती का लेखा पुस्तकों में किया जाता है और क्यों उत्तर करे की गई ख्याती का क्योंकि उसके लिए नगत परतिफल चुकाया जाता है परस्ण 15 किसी साजेदार के अवकास गरण या मृत्यु पर ख्याती का समायोजन किस माध्यम से किया जाएगा उत्तर फूंजी खातों के माध्यम से परस्ण 16 जब फ्रम से अवकास गरण करने वाले साजेदार को उसकी वास्तिक देराशी से अधीक भुकतान किया जाता है तो उस अधिराशी को क्या कहते हैं उत्तर ख्याती में उसका भाग या गुप्त ख्याती परस्ण 17 साजेदार के अवकास गरण पर संपतियों का फूनर मुल्यांकन वा दाइत्वों का फूनर निर्धारण की संपात में होता है उत्तर उनके फूराने लाव्या जान उनपात में परेसन अठारा गणना परवीष्टियां वे फुनर मुल्यांकन खाता कब बनाया जाता है उत्तर साजेदार के अवकास गरण और नए साजेदार के परवेश पर पर्षन 19 पुनर मुल्यांकन पर लाब भानी सबी साजेदारों में किस अनुपात में बाटा जाएगा उत्तर पुराने लाव याजन अनुपात में, परशन 20, संपतियों और दाईत्मों को पुराने मुल्ये पर ही दिखायाना हो, तो इस विदी को क्या कहते हैं, उत्तर इस मनार्थ पुनर मुल्यांकन विदी, परशन 21, संचय वे एवित्री तलाबों का बंटवारा सभी साजय दारों म किस अनुपात में होगा, उत्तर पुराने लाव याजन अनुपात में, परशन 22, अवकास गरन करने वाले साजय दार को भुगतान किन विदियों से किया जा सकता है, उत्तर एक, एक मुस्त भुगतान, दो, पुन्जी खाते का से सिरीन खातों में, इस्तारान अंतरन, तीन किस्तों में भुगतान और चार वार्शिक विदिद्वारा भुगतान, परसन 23, तरल सादन किसे कहते हैं, उत्तर नगदुए बैंक सेश को, प्रसन 24, किसी साजय दार के अवकास गरन करने अथ्वा मर्ति हो जाने पर, साजय दार के पुन्जी खाते को समय जित करने की आव व्याजन अनुपात में परिवर्तन तथा फर्म की पुन्जी में परिवर्तन के काराण, परसन 25, वे मुले जिसे फर्म भीमा कमपनी से भीमा आउदी में समर्पृत करने पर प्राप्त कर सकती है, उसे क्या कहते हैं, उत्तर समर्पृत मुले, परसन 26, फर्म द्वारा सभी साजेदारों के जीवन पर ली गई एक ही विमा पालिशी को क्या कहते हैं उत्तर सयुक्त जीवन विमा पोलिशी परशन 27 फर्म द्वारा परतेग साजेदार के जीवन पर अलग अलग लिये गए जीवन विमा पत्र को क्या कहते हैं उत्तर परतक जीवन विमा पोलिशी परशन 28, किसी फर्म के समस्त साजेदारों के मद्दे, साजेदारी के समाप्त हो जाने को क्या कहते हैं, उत्तर, फर्म का विगटन या फर्म का समापन, परशन 29, जब एक फर्म के सभी साजेदारों के बीच साजेदारी समाप्त हो जाए तो उसे क्या कहते हैं, उत्तर, फर्म का पर्शन तीस फरम के समापन होने पर फरम की सभी संपतियों और दाईत्यों का क्या किया जाता है उत्तर संपतियों का विक्रे तथा दाईत्यों का भुगतान परशन 31, फरम की सभी संपतियों का विक्रेत अथा दाहित्वों के भुगतान के बाद 6 बचा, तो उसका क्या किया जाता है उत्तर, अंतिम निप्टारे के रूप में साजेदारों को खातों के माद्यम से भुगतान परशन 32, साजेदारी समापन का क्या आर्थ है उत्तर, एक साजेदार का आनने साजेदारों से समन्द तूट जाना परशन 33, क्या साजेदारी का समापन फरम का समापन है उत्तर, नहीं परशन 34, क्या फरम की समापती साजेदारी की समापती है उत्तर, हाँ पर्षन 35 व्यापार की सभी किरियाएं कब समाप्त हो जाती है उत्तर फरम की समाप्ती पर पर्षन 36 कीन प्रिष्टितियों में फरम तथा साज़ेदार दोनों का समापन हो जाता है उत्तर एक जब सभी साज़ेदार फरम को समाप्त करने का समझोता कर ले दो, जब सभी साजेदार या एक को छोड़कर अन्य सभी दिवालिया गोशित हो जाए तीन, जब फर्म का कारोबार अवेद हो जाए जार, जब किसी साजेदार ने एचिक साजेदारी को समाप्त करने की सूचना अन्य साजेदारों को देदी हो और पांच जब नयले द्वारा फ्रम के समापन का आदेश दिया गया हो परशन सेटीस शाजेदार स्वेच्छा से शाजेदारी कब समाप्त कर सकते हैं उत्तर समझोता होने पर परशन 38 फरम अनिरारी रूप से किन प्रिश्थितियों को में समाप्त हो जाती है उत्तर एक यदि फरम का व्यापार अवेध हो दो यदि एक शाजेदार के अलावा सभी शाजेदार दिवालिया हो यदि कोई भी शाजेदार सत्रुदेश का नागरिक हो और चार यदि शाजेदारों की अधिक्तम संक्या सामाने शाजेदारी में 20 और बेंकिंग व्यवसाई में 10 से अधिक हो परशन 49 नोटिस दुआरा साजेदारी कब समाप्त हो जाती है उत्तर यदि साजेदारी स्विच्छा पर निर्बर हो परशन 40 किसी भी साजेदार के आवेदन पर नयाय लेकिन प्रिश्थितियों में फरम के समापन का आदेश दे सकता है उत्तर एक यदि कोई भी साजेदारी मानसिक रूप से एस्वस्थ हो दो यदि कोई भी सक्रिय साजेदार इस्थाई रूप से अपाईज हो जाए और साजेदारी के रूप में कारिय करने में ऐस्मर्थ हो तीन यदि कोई भी साजेदार दुराचार का दोसी हो जो कि फरम के व्यापार को परभावित करे चार, यदि कोई साज़ेदार जान भूज कर परसमीदे की अभ़ैल ना करे पांच, यदि फ्रम को व्यापार से केवल हानी ही होने की संका हो छै, यदि कोई साज़ेदार फ्रम में अपने हिद को किसी तीसरे पक्स को अश्तांतरित कर दे और साथ यदि नयाले किसी भी उचित कारण से संतुष्ठ हो परसन 41 कौन सी विशेश घटनाओं के होने पर फ्रम की समाप्ति हो सकती है उत्तर एक साजेदारी यदि किसी विशेश अवदी के लिए हो तो अवदी समाप्त होने पर 2. साजेदारी यदि किसेश विशेश कारिये लिए इस्तापित की गई हो तो उस कारिये के पूर्ण होने पर 3. किसी भी साजेदार की मृत्ति होने पर और 4. किसी भी साजेदार का न्यायले द्वारा दिवालिया गोसित होने पर पर्शन 42 शाजेदारी अनुमंद में किसी भी परकार के परिवर्थन का क्या आर्थ है उत्तर शाजेदारी का समापन imanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimanimaniman या एन्य किसी कारण से अनुबंध में परिवर्तन साजेदारी पर क्या परभाव पड़ता है, उत्तर साजेदारी समापत हो जाती है परसन 45, साजेदारी फरम का समापन कब हो सकता है? उत्तर साजेदार की अपनी इच्छा से एव नाय लेके आदेश पर परसन 46, क्या साजेदारी की समापती के बाद भी फरम उसी नाम से व्यवशाय कर सकती है? उत्तर हाँ ऐसा समभव है परसन 47, क्या साजेदारी की समापती से फरम का समाप होना आवशक है? उत्तर नहीं ऐसा आवशक नहीं है पर्षन उन्चास क्या साजेदारी फ्रम की समाप्ती होने से साजेदारी सुते समाप्त हो जाती है उत्तर हाँ ऐसा ही होता है आप सांति प्रिये हैं रामावतार बटुक धन्यवाद